नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम B.sc part third के लिए organic chemistry की यूनिट थर्ड शुरू किए हैं, जिसका नाम है carbohydrates. और इसमें हम पिछले चार लेक्चर्स हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हम क्या पढ़ रहे थे, जो पिछला लेक्चर था उसमें हमने शुरू किया था मोनोसैकेराइड। जो पिछले लेक्चर्स में हमने क्या शुरू किया था, पहला लेक्चर तो हमारा इंट्रोडक्शन का था, दूसरे में हमने मोनोसैकेराइड शुरू किए थे। और मोनोसैकेराइड्स में बहुत सारे तरह के, अ, शुगर्स होती हैं, जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है। तो हमने इसके एक शुगर मोनोसैकेराइड्स को हमें क्या पढ़ना था, बेसिकली मोनोसैकेराइड्स के बारे में पढ़ना था। तो मोनोसैकेराइड्स में हमने ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों पढ़ने थे। तो हमने कोई एक शुगर ले ली जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो बहुत ही यूज़ में आती है, जिसका नाम है ग्लूकोज, बहुत ही फेमस है। तो हमने उसको ले लिया और उसकी डिटेल्ड स्टडी कर रहे हैं हम, ठीक है। इसके बारे में हमने देखा ग्लूकोज कैसे फॉर्मेशन होती है, उसकी ओपन चेन स्ट्रक्चर देखी, उसकी क्लोज्ड चेन स्ट्रक्चर देखी, अब उसकी कुछ अभिक्रियाएं देख रहे हैं। ये जो अभिक्रियाएं पिछले लेक्चर्स में हमने जितनी भी अभिक्रियाएं ग्लूकोज के साथ की थी, वो सभी अभिक्रियाएं फ्रक्टोज भी देता है, क्योंकि ये जो अभिक्रियाएं हैं ये ग्लूकोज की नहीं है, ये मोनोसैकेराइड्स की हैं, ये केवल मूल-, ग्लूकोज की नहीं है, मोनोसैकेराइड्स। यानी जितने भी मोनोसैकेराइड्स होंगे, जितने भी मोनोसैकेराइड्स, ग्लूकोज हो, चाहे वो फ्रक्टोज हो, चाहे एल्डोट्राइओज हो, चाहे एल्डोहेक्सोज हो, चाहे टेट्रोज हो, एल्डो या टेट्रोज, कीटोहेक्सोज हो या कीटोटेट्रोज हो, सभी इन रिएक्शंस को देंगे। यानी कि जो जो रिएक्शन मैंने ग्लूकोज के साथ लिखाई हैं वो सारी रिएक्शन फ्रक्टोज के साथ भी हो सकती हैं। तो बस आपको फ्रक्टोज के लिए अलग से रिएक्शंस पढ़ने की या फ्रक्टोज को अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। फ्रक्टोज को अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप उसे क्या कर सकते हैं, आप उसे ग्लूकोज की रिएक्शन जो पढ़ी हैं वही सेम रिएक्शंस फ्रक्टोज में होंगी, तो वही सेम रिएक्शंस फ्रक्टोज में कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं फ्रक्टोज को अलग से नहीं पढ़ाऊंगी। जो रिएक्शन ग्लूकोज देता है वही रिएक्शन फ्रक्टोज देता है, क्योंकि दोनों ही क्या है, मोनोसैकेराइड्स हैं। एक्सेप्ट जो कुछ रिएक्शन जैसे ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण जो होता है, जब हमने ग्लूकोज का ऑक्सीकरण देखा था उसमें क्या बना, glucose saccharic acid, gluconic acid बना था। जबकि जब हम स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे एच एन ओ थ्री लिया था, उसके साथ हम फ्रक्टोज का ऑक्सीकरण कराते हैं तो वो क्या करता है, वो दो पार्ट्स में टूट जाता है। वो भी क्या करेगा, एसिड बनाएगा, लेकिन दो पार्ट्स में टूट जाता है। बस इतना फर्क है, बाकी सारे रिएक्शन सेम टू सेम। जो प्रोडक्ट यहाँ बनेगा वही प्रोडक्ट फ्रक्टोज के साथ बनता है, जो प्रोडक्ट ग्लूकोज के साथ बनेगा रिएक्शन पर वही प्रोडक्ट क्या बनेगा, फ्रक्टोज के साथ बढ़ेगा, सिर्फ अपचयन ऑक्सीकरण को छोड़कर। तो हमने पिछली बार शायद हमने ऑक्सीकरण देख लिया था। पहला जब हम मंद एक रिएक्शन हमने कराई थी मंद ऑक्सीकारकों के साथ, जो मंद ऑक्सीकारक होते हैं, ग्लूकोज इतना ज़्यादा रिएक्टिव होता है कि ये मंद ऑक्सीकारकों के साथ भी रिएक्शन कर लेता है और क्या देता है, ग्लूकोनिक एसिड देता है, उसका एल्डिहाइडिक ग्रुप ऑक्सीडाइज हो जाता है। लेकिन जब हम स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिया जैसे एच एन ओ थ्री, तो क्या होते हैं, हाइड्रोक्सिल समूह और उसका एल्डिहाइडिक समूह दोनों क्या हो जाते हैं, ऑक्सीकृत हो जाते हैं। तो चलिए कुछ और रिएक्शंस देखते हैं।
नेक्स्ट रिएक्शन है रेड फॉस्फोरस तथा एच I के साथ अभिक्रिया। जो नेक्स्ट रिएक्शन पढ़ेंगे वो किसके साथ है? हाइड्रोजन आयोडाइड और रेड फास्फोरस के साथ अभिक्रिया। तो जब ग्लूकोज को हाइड्रोजन आयोडाइड और रेड फास्फोरस की उपस्थिति में गर्म करते हैं, ठीक है, काफ़ी टाइम तक गर्म करते हैं जब, तो क्या बनता है? तो यहाँ लिख सकते हैं जब ग्लूकोज को यहाँ लिख सकते हूँ रेड फास्फोरस तथा एच I के साथ 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं तो तो एन हेक्सेन, तो क्या प्राप्त होता है? एन हेक्सेन। क्या होता है? एन हेक्सेन प्राप्त होता है। मतलब इसके सारे जितने भी एल्डिहाइडिक हाइड्रोक्सिल समूह हैं वो सब किसमें चेंज हो जाते हैं? हाइड्रोकार्बन्स में चेंज हो जाते हैं। किसमें चेंज हो जाते हैं? हाइड्रोकार्बन्स में चेंज हो जाते हैं। ठीक है, तो ये जो रिएक्शन है इसमें क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है। <coughs> हाइड्रोक्सिल समूह और एल्डिहाइडिक समूह दोनों का ही अपचयन हो रहा है। और ये जो रिएक्शन है ये एक स्पेसिफिक रिएक्शन है, ये, ये ऐसी रिएक्शन है जो इस बात की पुष्टि करती है कि ग्लूकोज की ओपन चेन स्ट्रक्चर होती है। जितने भी हम रिएक्शंस देख रहे हैं वो सारी रिएक्शंस इस बात की पुष्टि करते हैं कि ग्लूकोज की ओपन चेन स्ट्रक्चर भी होती है। या मतलब शुरुआत में तो ओपन चेन स्ट्रक्चर ही दी गई थी, तो उसी के चलते ही आगे की रिएक्शंस दी गई थी। तो यहाँ पर क्या होता है, एन हेक्सेन प्राप्त होता है। एन हेक्सेन हमको सबसे लास्ट में प्राप्त होता है, एन हेक्सेन से पहले हमें कुछ और प्राप्त होता है। तो हम लिख सकते हैं एन हेक्सेन, या ऐसे लिख सकते हैं एन हेक्सेन व यहाँ से लिखो टू आइडो हेक्सेन व एन हेक्सेन का मिश्रण प्राप्त होता है। मिश्रण प्राप्त होता है। कैसी रिएक्शन होगी? इंक खत्म हो गई, मैं ज़रा इंक भर लूँ। ठीक है, C H O C H O H का होल फोर और सबसे नीचे आता है C H two O H. इसको क्या करते हैं हम? फॉस्फोरस और रेड फॉस्फोरस, ये कैसा है? रेड फॉस्फोरस के साथ 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या मिलेगा? सबसे पहले मिलता है हमें टू आइडोहेक्सेन। टू आइडोहेक्सेन का मतलब ये जो सी एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये रिड्यूस हो जाता है किसमें? सी एच थ्री में, एल्केन में रिड्यूस हो जाता है। फिर सेकंड पोजीशन पर जो एल्केन है उसमें आयोडीन लगी रहती है, ये तो लिखा था टू आयोडो, टू आयोडो मतलब सेकंड पोजीशन पर आयोडीन, बाकी सी एच थ्री का होल थ्राइस और सी एच थ्री। फिर हम दोबारा गर्म करते हैं रेड फॉस्फोरस और H I hundred degree centigrade. दोबारा क्या रिएक्शन चलती आती है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर, काफ़ी देर तक गर्म करना पड़ता है क्योंकि पहले ये बनता है और फिर यहाँ से इसका रिडक्शन होकर क्या बनता है C S three, C S three का whole four C S three, ये क्या बन गया एन हेक्सेन। और ये जो रिएक्शन है इस बात की पुष्टि करती है कि ग्लूकोज की ओपन चेन संरचना, ओपन चेन स्ट्रक्चर होती है। तो ठीक है, इस तरह से ये किसके साथ रिएक्ट करता है, रेड फॉस्फोरस और एच आई के साथ रिएक्ट करता है। और रिएक्शंस देखते हैं हम, सेम फॉस्फो, फॉस्फोरस कह रही हूँ मैं, सेम फ्रक्टोज, फ्रक्टोज भी क्या करता है, इसी तरह से रिएक्ट करता है और वो भी एन हेक्सेन और टू आइडो हेक्सेन का मिश्रण देता है। यानी कि जैसे यहाँ रिएक्शन होगी वैसी फ्रक्टोज में रिएक्शन होगी, क्योंकि वो भी एक मोनोसेकेराइड है। जितने भी मोनोसेकेराइड होंगे वो सेम रिएक्शंस देंगे, तो अलग-अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैं बार-बार बोल रही हूँ, फिर आप लोग कहोगे फ्रक्टोज नहीं पढ़ा है, ग्लूकोज तो पढ़ा है, फ्रक्टोज नहीं पढ़ा है। फ्रक्टोज को क्या स्ट्रक्चर आप देखोगे फ्रक्टोज का, तो जब मैंने मोनोसेकेराइड्स लिखाए थे वहाँ फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर तो मैंने बना ही दिया था कैसा होता है फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर। बाकी जो उसकी रिएक्शंस हैं जो ग्लूकोज के साथ करनी है वही सारी रिएक्शंस आपको फ्रक्टोज के साथ करनी है। ठीक है, तो अगली रिएक्शन देखेंगे हम, अगली रिएक्शन देखेंगे। जैसा कि हमने शुरुआत में क्लासिफिकेशन किया था ग्लूकोज का, तुमको याद हो हमने बोला था ग्लूकोज, ये जो दो तरह की शुगर होती हैं, दो तरह की शर्कराएं होती है, एक अपचायक और एक अनपचायक। तो ग्लूकोज किस में आती है, अपचायक शर्करा में। अपचायक शर्करा में मतलब जो हम फेलिंग विलयन लेंगे, जो हमारा क्या कहते हैं ए जी एन ओ थ्री का विलयन लेंगे, फेलिंग सॉल्यूशन लेंगे, टॉलिन्स रिएजेंट लेंगे, उनको क्या कर देगा, उनको तो क्या कर देगा, अपचयित कर देगा और खुद का क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा। मतलब खुद का ऑक्सीकरण और उनका क्या कर देगा, अपचयन। तो हम वही रिएक्शंस देखने वाले हैं। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, जब ग्लूकोज को किसके साथ, टॉलेन अभिकर्मक किसके दोनों के साथ कराएंगे, टॉलेन अभिकर्मक के साथ भी कराएंगे और इसकी रिएक्शन कराएंगे हम। तो अगला क्या है, ग्लूकोज की अपचायक प्रकृति, ग्लूकोज की अपचायक प्रकृति को देख रहे हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज ही नहीं फ्रक्टोज भी, तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज क्या करते हैं, प्रबल अपचायक, प्रबल अपचायक का कार्य करते हैं। ग्लूकोज प्रबल अपचायक का कार्य करता है।
यह क्या करेगा, टॉलिन लें, यह टॉलिन अभिकर्मक, क्या लेंगे हम, टॉलिन अभिकर्मक। टॉलिन अभिकर्मक सभी जानते होंगे क्या होता है टॉलिन अभिकर्मक, जो सिल्वर दर्पण बनता है, सुना होगा, रजत दर्पण बनता है। तो ये क्या करेगा, ये टॉलिन अभिकर्मक को अपचयित कर देता है और क्या बनाता है, रजत दर्पण। टॉलिन अभिकर्मक को क्या करता है, अपचयित कर रजत दर्पण बनाता है। इसी प्रकार, इसी प्रकार फेलिंग, इसी प्रकार फेलिंग विलयन, फेलिन विलयन को अपचयित, इसी प्रकार फेलिन विलयन को अपचयित कर क्या देता है, कॉपर ऑक्साइड, क्यूप्रस ऑक्साइड का क्या देता है, लाल अवक्षेप। क्या देता है, लाल अवक्षेप देता है। किसका, क्यूप्रस ऑक्साइड देता है। ठीक है, तो रिएक्शंस देख लेते हैं कैसी रिएक्शंस करेगा। मान लो ये है, ठीक है, मान लो क्या है, ये ग्लूकोज लिया हमने, C H O, C H O H का होल फोर, यहाँ लिख दूँ मैं C H two O H. सबसे पहले हम ये ले लेते हैं ए जी टू ओ के साथ, क्या है ये, कौन सा है, टॉलेंस रिएजेंट। हम जानते हैं टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है, दो तरह के रिएजेंट्स होता है, उनका वन रेशियो वन में मिक्सचर होता है, लेकिन हम इसको ऐसे ही लिखते हैं, शॉर्ट में क्या लिखते हैं, ए जी टू ओ से प्रेजेंट करते हैं, तो हमको समझ में आता है किसके लिया गया है, टॉलेंस रिएजेंट को लिया गया है। ठीक है, तो ये क्या करेगा, इसका अपचयन कर देगा और खुद का क्या कर देगा, ऑक्सीकरण, यानी खुद तो ऑक्सीकृत हो जाएगा और इसको बेचारे को अपचयित कर देगा। तो यहाँ से बनेगा two A G, two A G मतलब रजत, यहीं पर क्या मिलेगा टू ए जी का रजत दर्पण, सिल्वर मिरर मिलेगा टू ए जी का, और खुद क्या हो जाएगा, ऑक्सीकृत हो जाएगा। सी एच ओ जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है, जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है उसका ऑक्सीकरण हो गया, सी ओ एच में चेंज हो गया और ये क्या बन गया, ग्लूकोनिक एसिड बन गया। क्या बन गया, ग्लूकोनिक एसिड। ठीक है, ऐसे ही हम उसके साथ देखेंगे फेलिंग सॉल्यूशन के साथ। तो मैं ऊपर वाले मिटा देती हूँ।
फेलिंग के साथ लें, फेलिंग सॉल्यूशन के साथ, तो सेम रिएक्शन ही होगी। यहाँ लेंगे C H O, C H O H का whole four, C H two O H. ऐसे जैसे हमने टॉलिन्स को ए जी टू लिखा है, वैसे फेलिंग को क्या लिखेंगे, सी यू ओ क्यूप्रिक ऑक्साइड। क्या होगा, ये कौन सा सॉल्यूशन है, ये हमारा है फेलिंग सॉल्यूशन। तो क्या कर देगा, इसको रिड्यूस कर देगा और खुद क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा क्यूप्रस ऑक्साइड का लाल अवक्षेप, रेड पीपीटी मिलेगा क्यूप्रस ऑक्साइड का, और ये खुद क्या हो जाएगा, खुद हो जाएगा ऑक्सीकृत। ऑक्सीकृत हो जाएगा तो C O O H, C H O H का होल फोर, और यहाँ पर C H two O H, क्या बन जाएगा, ये भी ग्लूकोनिक एसिड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, ग्लूकोनिक एसिड। ओ सॉरी, दिख नहीं रहा आपको, अब दिख रहा होगा। तो क्या किया इसने, ये एक इसका मतलब है कि ग्लूकोज, ये जो दो रिएक्शंस किए ये प्रदर्शित करते हैं कि ग्लूकोज क्या है, एक प्रबल अपचायक है, यानी कि एक कैसी शुगर है, रिड्यूसिंग शुगर है, अपचायक शुगर है, उपचायक शर्करा है। <coughs> सॉरी, मिटा दूं। ये रिएक्शंस प्रदर्शित करते हैं कि ग्लूकोज एक रिड्यूसिंग शुगर है, एक अपचायक शर्करा है, ठीक है। अभी हम इसके एक रिएक्शंस देखते हैं, फिनाइल हाइड्राजीन। इससे पहले हमने एक पिछले कल लेक्चर में हमने देखी थी हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन, सॉरी हाइड्राजीन नहीं, हाइड्रोक्सिल अमीन। किसके साथ रिएक्शन देखी थी, हाइड्रोक्सिल अमीन। अब हम देखेंगे फिनाइल हाइड्रो हाइड्रोजीन के साथ रिएक्शन, फिनाइल हाइड्राजीन के साथ। तो अगली रिएक्शन जो हम देखेंगे वो है फिनाइल, हिंदी में बोलेंगे तो फेनिल हाइड्रोजीन के साथ अभिक्रिया। हालांकि इस रिएक्शन को हम आगे अगले लेक्चर में डिटेल में पढ़ेंगे विद मैकेनिज्म, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, एग्जाम में आने के चांसेस भी हैं, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं ओसाजोन फॉर्मेशन। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ग्लूकोज की, जो ओसाजोन बनाता है, ग्लूकोज फ्रक्टोज ये सभी देते हैं ओसाजोन। और क्या बनाते हैं, जब ये ओसाजोन बनाते हैं, नॉर्मली तो हम ग्लूकोज और फ्रक्टोज में हम फर्क कर सकते हैं, क्योंकि ग्लूकोज क्या है, एल्डिहाइडिक शुगर, फ्रक्टोज क्या है, कीटोन शुगर, ठीक है। लेकिन जैसे ही ये ओसाजोन बना लेते हैं, फिर ग्लूकोज और फ्रक्टोज में हम फ़र्क नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो हम ओसाजोन फॉर्मेशन जो है वो अगले लेक्चर में देखेंगे डिटेल में, ठीक है, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम ग्लूकोज को फिनाइल हाइड्राजीन के साथ गर्म करते हैं तो क्या होता है, ये है ग्लूकोज, या मैं ऐसे लिख दूँ फिनाइल हाइड्राजीन। हाइड्राजीन क्या होता है? हाइड्राजीन तो ये होता है N H two N H two, ये क्या है? हाइड्राजीन है। लेकिन अगर मैं इस हाइड्राजीन के एक हाइड्रोजन को किससे प्रतिस्थापित कर दूं? फिनाइल से प्रतिस्थापित कर दूं, फिनाइल समूह से। ये जो एक हाइड्रोजन है इसको प्रतिस्थापित कर दूं फिनाइल समूह से, फिनाइल समूह यानी कि C six H five, benzene की रिंग से, एक बेंजीन की रिंग से प्रतिस्थापित कर दूं तो ये क्या है? तो ये बन जाएगा फिनाइल हाइड्राजीन। क्या बन गया ये? फिनाइल हाइड्राजीन। तो मैं इसको ऐसे लिख दूं आपको समझने में, फिनाइल हाइड्राजीन। तो क्या होगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पर एच टू है, तो क्या हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से एच टू ओ बाहर निकल जाएगा। कैसे निकलेगा इसके लिए तुम पिछली, आ, आप लोग क्या कहते हैं, पिछली वीडियो जाकर देखें। पिछली वीडियो में मैंने हाइड्रोक्सिल अमीन, जैसे हाइड्रोक्सिल अमीन से वाटर निकला था और क्या बन गया था, ऑक्साइम बन गया था, बिल्कुल वैसे ही रिएक्शन यहाँ पर होगी। यहाँ पर भी फिनाइल हाइड्राजीन से रिएक्शन हो रही है, वहाँ पर हाइड्रोक्सिल <clears throat> अमीन था, यहाँ पर फिनाइल हाइड्राजीन है। रिएक्शन बिल्कुल सेम टू सेम होगी, जैसे वहाँ स्टेप्स लगाए थे वैसे यहाँ होंगे, तो मैं बार बार रिपीट नहीं करूँगी, आप पिछली वीडियो में देखिएगा। तो क्या होगा, यहाँ से एच टू ओ बाहर निकल जाएगा और क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा double bond N N H और यहाँ पर जोड़ दूँ पी एच, यहाँ पी एच तो तुम समझोगे नहीं, C six H five phenyl की रिंग, बाकी का वैसे का वैसे ही सी एच ओ एच का होल फोर, नीचे C H two O H. तो क्या ये ओसाजोन है? ये ओसाजोन नहीं है, लेकिन क्या करें, लेकिन अगर मैं ये रिएक्शन फिनाइल के, फिनाइल हाइड्रोजन के आधिक्य में कराऊं, यानी कि जब फिनाइल हाइड्रोजन एक्सेस में ले लूं, ये तो ओसाजोन नहीं है, ये जो बना ये ओसाजोन नहीं है, ये तो फिनाइल हाइड्राजोन है। क्या है ये? ग्लूकोज फिनाइल हाइड्राजोन बना। क्या बना है ये? ये तो बना है ग्लूकोज फिनाइल हाइड्राजोन। क्या बना है? फिनाइल हाइड्राजोन। लेकिन अगर मैं यही रिएक्शन फिनाइल हाइड्राजोन की एक्सिस में कराऊं, आधिक्य में कराऊं, तो किसका निर्माण होगा? ओसाजोन का निर्माण होगा। और ओसाजोन की फॉर्मेशन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। किसमें देखेंगे हम? नेक्स्ट वीडियो में ओसाजोन की फॉर्मेशन देखेंगे, ठीक है। अभी तो ये फिनाइल हाइड्राजोन बना है, तो देखते हैं आगे की रिएक्शंस कुछ मिटा देती हूँ ना।
ठीक है, अब तक हमने जो रिएक्शन देखी हैं उनमें हमने देखा है कि ग्लूकोज की वो रिएक्शन देखी हैं जिनमें उसका एल्डिहाइडिक समूह भाग ले रहा था, जिनमें ग्लूकोज का एल्डिहाइडिक समूह भाग ले रहा था। अच्छा, मुझे अभी शायद मुझे ऐसा फील हो रहा है, लग रहा है कि मैंने एक रिएक्शन लिखाई थी तुमको रेड फॉस्फोरस और एच आई वाली, तो वहाँ पर शायद मैंने कार्बन की पाँच वैलेंसी बना दी हैं। देखा, मुझे याद नहीं है, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा कि मैंने पाँच बनाई या नहीं, लेकिन शायद मुझे ऐसा लग रहा है, तो आप लोग सही कर लीजिएगा। जैसे ये था ना C H O C H O H का whole four C H two O H, तो ये जो रिएक्शन होगी red P plus H I के साथ हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो क्या बनेगा? सबसे पहले ये तो सी एच थ्री में रिड्यूस हो जाएगा, एक बनेगा सी एच आई और एक बनेगा सी एच टू का whole thrice C H three. तो शायद मैंने यहाँ पर सी एच थ्री कर दिया है, क्या कर दिया है यहाँ पर, शायद सी एच थ्री कर दिया है, तो वो आप लोग सही कर लीजिएगा। सी एच थ्री नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, सी एच टू आएगा, क्योंकि दो बॉन्ड यहाँ बने हुए हैं, दो हाइड्रोजन चार बॉन्ड, तो शायद वहाँ पर पाँच या पाँच बॉन्ड बन गए, तो उसको आप ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। ऐसे ही आगे भी लिखेंगे तो क्या बनेगा, C H three C H two का whole four C H three N hexane. तो सही कर लीजिएगा दोनों जगह पर, अगर दोनों जगह पर गड़बड़ है तो दोनों जगह पर सही कर लीजिएगा, ठीक है। वो कभी-कभी जल्दबाजी में कार्बन के बॉन्ड एक्स्ट्रा बन जाते हैं, कभी-कभी ध्यान नहीं रहता, वो मेरे को ध्यान नहीं दिया तो मैं गलती से सी एच थ्री लिख गया है वहाँ पर, ठीक है। तो आप लोग इसको ठीक कर लीजिएगा याद से। अब हम देखते हैं ग्लूकोज की वो रिएक्शन जो हाइड्रोक्सिल समूह के कारण होती है। अब तक तो हमने देखी थी कीटोनिक समूह के कारण, एल्डिहाइडिक समूह के कारण अभिक्रिया। अब हम देखेंगे ग्लूकोज की हाइड्रोक्सिल समूह के कारण अभिक्रियाएं। देखते हैं कि अब हाइड्रोक्सिल समूह की वजह से इसमें कौन-कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं। तो सबसे पहली अभिक्रिया जो हम देखेंगे वो है एसिटिलीकरण। कौन सी देखेंगे सबसे पहले हम? एसिटिलीकरण। तो देखते हैं सबसे पहली करण अभिक्रिया क्या है। सबसे पहली अभिक्रिया है जिसको बोलते हैं हम एसिलीकरण, या इंग्लिश में बोलते हैं एसिटाइलेशन, ठीक है। इसको एस्टर निर्माण अभिक्रिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एस्टर निर्माण अभिक्रिया, यानी ग्लूकोज से क्या बनेगा? एस्टर बनेगा, ठीक है। क्या बनेगा? एस्टर बनेगा। या इसको एसिलीकरण, एसाइल ग्रुप का सब्स्टिट्यूट, एसाइल ग्रुप इंसर्ट कर जाएगा किसमें? ग्लूकोज के अंदर। देखते हैं क्या होता है यहाँ पर। ये है हमारे पास C H two O H. अब यहाँ पर एल्डिहाइडिक समूह भाग नहीं लेगा, कौन लेगा? हाइड्रोक्सिल समूह। ग्लूकोज में कितने हाइड्रोक्सिल समूह है? पाँच। तो कुछ रिएक्शंस हैं जिनसे ये पुष्टि हो जाएगी कि ग्लूकोज के अंदर पाँच हाइड्रोक्सिल समूह होते हैं। ठीक है, तो हम इसकी किससे रिएक्शन कराएँगे? एसिलीकरण कराना है, यानी एसिटाइलेशन कराना है, तो हमको एसिटाइल लेना पड़ेगा। एसिटाइल क्लोराइड ले सकते हैं। उसके लिए हम क्या क्या ले सकते हैं? आपने ऐसी रिएक्शन पहले भी बहुत सारी की होंगी, है ना, शायद सेकेंड ईयर में अल्कोहल्स पढ़ेंगे, वहाँ पर आपने ऐसी रिएक्शन काफ़ी सारी की होंगी। तो हम किसके साथ रिएक्शन, हाँ किए, हाँ की होंगी, क्या की हैं? एस्टर निर्माण, अल्कोहल का तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन होता है एस्टर निर्माण। तो यहाँ पर भी तो अल्कोहलिक ग्रुप है, तो ये एस्टर निर्माण क्यों नहीं करेंगे, ये भी तो एस्टर निर्माण करेंगे। तो यहाँ पर ये जो एसिलीकरण अभिक्रिया, यहाँ पर क्या हो रहा है? एस्टर का निर्माण हो रहा है। तो किस, क्या लेंगे हम? ये ले सकते हैं हम C S three C O C L acetyl chloride. क्या है इसका नाम? एसिटिल क्लोराइड, इंग्लिश में एसिटाइल क्लोराइड। या फिर हम ये भी ले सकते हैं एसिटिक एनहाइड्राइड। क्या ये है? एसिटाइल क्लोराइड और ये है एसिटिक एनहाइड्राइड। तो इन दोनों से ही रिएक्शन करा सकते हैं। होगा क्या, यहाँ पर जितने भी पाँच लेने पड़ेंगे, ये, ये भी पाँच लेने पड़ेंगे। तो क्या होगा, यहाँ पर जितने भी हाइड्रोक्सिल समूह हैं, हम तो पाँच, मैंने तो पाँच लिखे हैं बैलेंस कराने के लिए, लेकिन हम ये जो रिएक्शन कराएँगे ये एसिटाइल क्लोराइड के एक्सेस में कराएँगे। एक्सेस में मतलब ये जो रिएजेंट लिए हैं हमने, इनको हम अधिक्य में लेंगे, आधिक्य में लेंगे, एक्सेस में लेंगे। तो हम देखते हैं, क्या देखते हैं कि जितने भी हाइड्रोक्सिल समूह हैं एल्डिहाइड के अंदर, जितने भी हाइड्रोक्सिल समूह हैं एल्डिहाइड के अंदर, यहाँ ऐसे लिखूं O H, O H, H, O H, H और O H, H, O H, H, ये था ना ग्लूकोज का ओपन चेन स्ट्रक्चर। तो क्या होगा, जितने भी हाइड्रोक्सिल समूह थे, ठीक है, यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा C O C S three, यहाँ पर भी क्या बन जाएगा C O C S three, C O C S three, C O C S three, ये भी क्या बना लेगा C O C S three. ठीक है, इसका मतलब पांचों के पांचों हाइड्रोक्सिल समूह किसमें चेंज हो जाएँगे, एस्टर समूह में चेंज हो जाएँगे। इसी को एस्टर निर्माण अभिक्रिया भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, एस्टर निर्माण अभिक्रिया भी कहते हैं। क्या बन गया ये, एस्टर निर्माण अभिक्रिया भी कहते हैं। तो इसका जो नाम है क्या बन गया, ये कौन सा समूह आ गया, एसीटेट समूह। तो इसका नाम क्या है, किससे बना है, ग्लूकोज से। कितने हैं, पांच, और इसको क्या बोलते हैं, एसीटेट, ग्लूकोज पेंटा एसीटेट। क्या बोलते हैं इसे, glucose penta acetate, glucose penta acetate बन गया। अब हम देखें ये रिएक्शन होती कैसे है। तो मैं पूरा ग्लूकोज मॉलिक्यूल लेकर नहीं चलूँगी, मैं इसको एक इस तरीके से लेकर चलूँगी।
बाकी ये जो पूरा ग्रुप है इसको मैंने आर मान लिया। क्या मान लिया? आर. ये जो पूरा ग्रुप है मैंने इसे क्या मान लिया है? आर मान लिया है। मैं एक ग्रुप पर दिखाऊंगी, बाकियों पर भी सेम इसी तरीके से अभिक्रिया होगी तो वो आप कर सकते हैं, है ना। ये ले लिया मैंने C H two O H, ठीक है। ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर, और हमारा रिएजेंट क्या है? ये लिया मैंने C H three C O C L, ठीक है। हम जानते हैं ये जो बॉन्ड होता है पाई बॉन्ड, यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, तो ये ऑक्सीजन क्या करता है? इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींच लेता है, तो ये डेल्टा नेगेटिव, और ये जो कार्बन होता है ये डेल्टा पॉजिटिव होता है, यानी कि इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है। यहाँ पर हाइड्रोक्सिल समूह है, इसके पास क्या है? इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या करेगा? ये यहाँ पर अटैक करेगा। पहले ये बॉन्ड क्या करेगा? ऊपर जाएगा ऑक्सीजन पर, ठीक है। जब ये ऊपर जाएगा तो माइनस चार्ज आएगा, फिर वो माइनस चार्ज वापस नीचे आएगा, यानी कि ये बॉन्ड पहले ऊपर जाएगा फिर वापस नीचे आएगा और क्लोरीन क्या हो जाएगा? बाहर हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा R C H two O C double bond O C H three. तो ये क्या बन गया? एसिटल, एसिटाइलेशन हो गया, एसीटेट बन गया, ये एसिटाइलेशन हो गया जो हम करा रहे थे एसिटाइलेशन, क्या बन गया ये? एसीटेट बन गया। सेम रिएक्शन एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ भी होती है। एसिटिक एनहाइड्राइड लिया ना मैंने, C H three C O, मैं ऐसे लिख दूँ इसे, एसिटिक एनहाइड्राइड को ऐसे लिख दूँ, कोई परेशानी तो नहीं है, चाहे आप ऐसे लिख लो चाहे ऐसे लिख लो, कैसे भी लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भी क्या है? कार्बोनिल समूह है, ठीक है, डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, दोनों सेम है तो ओ एच यहाँ पर भी अटैक कर सकता है, यहाँ पर भी अटैक कर सकता है, दोनों सेम कार्बोनिल समूह है तो कहीं पर भी अटैक कर सकता है। तो ये ओ एच के लोन पेयर आएंगे, यहाँ अटैक करेंगे, ये बॉन्ड पहले ऊपर जाएगा फिर माइग्रेट होकर क्या आएगा, नीचे आएगा, और ये बॉन्ड टूट जाएगा यहाँ से। तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा R C H two O C O C H three plus C H three C O O minus, ठीक है। तो ये बन गया हमारा प्रोडक्ट। तो इस तरीके से ये मैकेनिज्म होती है, इस तरीके से ये जो एसिटाइलेशन की रिएक्शन है ये होती है, ठीक है। तो आप नोट कर लीजिए जल्दी से, फिर मिटाते हैं, आगे चलते हैं। सेम रिएक्शन ऐसे ही फॉस्फोरस, वो फॉस्फोरस फ्रक्टोज भी देता है, बार बार फॉस्फोरस याद आ जाता है, फ्रक्टोज भी देता है। ये जो रिएक्शंस हैं ये इस बात की पुष्टि करते हैं कि ग्लूकोज के अंदर पांच हाइड्रोक्सिल समूह होते हैं। कितने समूह होते हैं? पांच हाइड्रोक्सिल समूह होते हैं। मिटा दूं, ये मैकेनिज्म था कैसे हुआ। सेम ऐसे ही रिएक्शन बाकियों के हाइड्रोक्सिल, ए मैंने तो केवल एक हाइड्रोक्सिल समूह पर कराई है, इसी तरह से बाकी जितने भी चार बचे हुए हाइड्रोक्सिल समूह हैं उन पर भी ऐसे ही रिएक्शन होती है। और एंड में हमें क्या मिलता है?
ठीक है, नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। नेक्स्ट है इसकी PCl5 के साथ अभिक्रिया। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है PCl5 के साथ अभिक्रिया। PCl5, ये रिएक्शन भी आपने पढ़ी होंगी, अल्कोहल के अंदर पढ़ी होंगी आपने। जब हम PCl5 के साथ रिएक्ट करते, रिएक्शन कराते हैं अल्कोहल्स की, तो क्या होता है, ये एस एन टू टाइप अभिक्रिया होती है। कौन सी होती है? एस एन टू टाइप होती है अभिक्रिया। मतलब आ, ये जो क्लोरीन है इनको एफ जी टी रिएक्शंस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? F G T, that is functional group transformation reactions. मतलब हमारे पास फंक्शनल ग्रुप था पहले हाइड्रोक्सिल, और उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा, फंक्शनल ग्रुप चेंज हो जाएगा, हाइड्रोक्सिल हट जाएगा, उसकी जगह कौन आ जाएगा? क्लोरीन समूह आ जाएगा। तो ये एफ जी टी टाइप रिएक्शंस होती हैं। क्या होता है यहाँ पर, जब हम ग्लूकोज की रिएक्शन किसके साथ कराते हैं? PCl5 के साथ कराते हैं। जब ग्लूकोज की रिएक्शन PCl5 के साथ कराते हैं तो क्या बनता है? पेंटाक्लोरल व्युत्पन्न बनता है। पेंटाक्लोरल व्युत्पन्न मतलब इसमें पांच हाइड्रोक्सिल समूह है, तो पांचों के पांचों हाइड्रोक्सिल समूह बाहर निकल जाते हैं, उनकी जगह पर कौन आ जाता है? क्लोरीन आ जाता है। तो क्या बनाएगा ये? C H O C H C L का whole four C H two C L. क्या बन गया? C H O C H C L का whole four C H two C L. क्या हो गया ये? पेंटाक्लोरो व्युत्पन्न बन गया। किसका? ग्लूकोज का। तो ग्लूकोज लिया है तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा पेंटाक्लोरो ग्लूकोज। ग्लूकोज से बनाए ना ये, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा पेंटा क्लोरो ग्लूकोज, पेंटाक्लोरो ग्लूकोज बन जाएगा PCl5 के साथ रिएक्शन द्वारा। सिंपल रिएक्शन है, एस एन टू रिएक्शन है। क्या होगा? हाइड्रोक्सिल समूह चला हट जाएगा, प्रतिस्थापित हो जाएगा, उसकी जगह कौन आ गया है? क्लोराइड समूह आ गया है। तो एफ जी टी रिएक्शन भी बोलते हैं इन्हें। ठीक है, इस तरह से ग्लूकोज क्या करेगा? रिएक्ट करेगा। अगली रिएक्शन देखते हैं हम, ग्लूकोसाइड्स। जो अगली रिएक्शन है वो है ग्लूको, ग्लूको बोल रही मैं, ग्लाइको, ग्लूकोज से बार बार ग्लूको ही याद आ रहा है, ग्लाइकोसाइड निर्माण, ग्लाइकोसाइड निर्माण, यानी कि ग्लूकोज जो है वो ग्लाइकोसाइड का निर्माण भी करता है। क्या करता है? ग्लाइकोसाइड का, सॉरी ग्लूकोसाइड का निर्माण भी करता है।
देखते हैं कैसे करता है, देखते हैं कैसे होती है ग्लूकोसाइड निर्माण। अगर हम ग्लूकोज ले रहे हैं, जैसे मोनोसैकेराइड्स तो काफ़ी सारे होते हैं, ग्लूकोज होता है, फ्रक्टोज होता है, एल्डोट्राइओज, पेंटोज। अगर हम ग्लूकोज के साथ ये रिएक्शन करा रहे हैं तो जो बनेगा उसको ग्लूकोसाइड बोलते हैं। लेकिन अगर ग्लूकोज के अलावा फ्रक्टोज होता है या कोई और मोनोसैकेराइड होता तो फिर इसको बोलते हैं ग्लाइकोसाइड। क्या बोलते हैं? ग्लाइकोसाइड। तो पहले मैंने लिखा था यहाँ पर ग्लाइकोसाइड निर्माण, लेकिन हम तो ग्लूकोज की रिएक्शन नहीं देख रहे हैं ना, तो ग्लूकोज से बनने वाला जो ईथर, एक्चुअली यहाँ पर क्या होगा, ईथर बनेगा। क्या बनेगा? ईथर, एस्टर नहीं, ईथर। एस्टर तो पहले वाले रिएक्शन में बना था, है ना। यहाँ पर क्या बनेगा? ईथर बनेगा। तो ठीक है, तो जो ग्लूकोज के साथ जो ईथर बनता है उसको बोलते हैं ग्लूकोसाइड, और इसके अलावा अन्य कोई मोनोसैकेराइड होगा तो उसको साथ जो बनता है एस्टर उसको बोलते हैं ग्लाइकोसाइड। क्या बोलते हैं? ग्लाइकोसाइड। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, ग्लूकोज को शुष्क एक्सियल गैस की उपस्थिति में, यहाँ पर क्या किया जाता है, ग्लूकोज की किसमें, शुष्क, शुष्क HCl की उपस्थिति में, शुष्क HCl की उपस्थिति में, शुष्क HCl की उपस्थिति में अल्कोहल के साथ, अल्कोहल की उपस्थिति में अभिक्रिया करते हैं तो, अल्कोहल की उपस्थिति में अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनते हैं, तो ग्लूकोसाइड का निर्माण होता है। अगर ग्लूकोज लिया है तो ग्लूकोसाइड, और अगर कुछ और लिया है तो ग्लाइकोसाइड। तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ ग्लूकोज के फॉर्मूले को क्या होता है, ये होता है ना C six H twelve O six, ये होता है ना ग्लूकोज का फॉर्मूला। तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ क्या, C six H eleven O, इस तरीके से लिखूँ। एच इलेवन ले लिया, ओ को फाइव कर दिया और इसमें से एक ओ एच ग्रुप को अलग कर दिया, एक हाइड्रोक्सिल समूह को अलग से दिखा दिया। ये है तो C six H twelve O six, C six H twelve O six, बस मैंने ओ एच ग्रुप को थोड़ा सा अलग से दिखा दिया है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगी, इसकी रिएक्शन किससे कराऊंगी, अब मैं इसकी रिएक्शन कराऊंगी मीथेनॉल के साथ। किसके साथ कराऊंगी, HCl की उपस्थिति में। अच्छा मैंने पहले लिखा था, मिटा दिया। अल्कोहल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनता है, ग्लूकोसाइड बनता है। शायद मैंने पहले लिखा था, साइड में लिख गया था इसलिए मिटा दिया, सॉरी। ग्लूकोज की शुष्क HCl की उपस्थिति में अल्कोहल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनता है, ग्लूकोसाइड बनता है। तो मैंने इस तरीके से लिख दिया। यहाँ पर मैंने क्या लिया, मीथेनॉल लिया है। C H three O H क्या होता है, मीथेनॉल होता है। जब मैं इसकी रिएक्शन कराऊंगी किसमें, ड्राई एच सी एल गैस की उपस्थिति में, शुष्क H C L gas, dry H C L gas की उपस्थिति में कराऊँगी तो क्या बनेगा? ये बनेगा सी सिक्स एच इलेवन और क्या है हमारे पास? O five O O C S three, O five sorry O five C S three, ये बन जाएगा। प्लस एच टू ओ यहाँ से क्या निकल जाएगा? बाहर निकल जाएगा। तो ये बन गया O C S three. C S three O C S three क्या होता है? ओ सी एस थ्री होता है एस्टर, है ना। ये क्या होता है? एस्टर होता है। तो ये ग्लूकोज का एस्टर है। ये जो बना है ये क्या है? ग्लूकोज का एस्टर। इसी का नाम क्या है? इसी का नाम है ग्लूकोसाइड। इसी का नाम क्या है? इसी का नाम है ग्लूकोसाइड, ठीक है। क्योंकि इसमें मिथेनॉल लिया है इसलिए इसको हम मिथाइल ग्लूकोसाइड भी बोल सकते हैं, क्योंकि हमने क्या लिया था यहाँ पर, क्या लिया ये मीथेनॉल लिया है, इसलिए इसको हम क्या बोल सकते हैं? Methyl glucoside. इथेनॉल लेते तो इथाइल ग्लूकोसाइड हो जाता है, ठीक है। मिथाइल मीथेनॉल लिया इसलिए मिथाइल ग्लूकोसाइड, ठीक है। लेकिन ये जो ग्लूकोसाइड है, अब इसकी स्ट्रक्चर कैसे होती है ये बताओ, इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है? तो आप लोगों ने, मैंने पहले ही रिएक्शन, मैंने जो शुरुआत में पढ़ाया था कैसी संरचना होती है इसकी, जो मैंने ग्लूकोज की चक्रीय संरचना पढ़ाई थी ना, बिल्कुल वैसी ही संरचना होती है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ग्लूकोसाइड की, ग्लूकोसाइड की कैसी संरचना होती है? चक्रीय संरचना होती है, और यह चक्रीय संरचना होती है, और यह दो स्टीरियो आइसोमेरिक रूप में पाया जाता है, दो स्टीरियो आइसोमेरिक रूप में पाया जाता है। जैसे ग्लूकोज की दो चक्रीय संरचना थी ना, अल्फा और बीटा, वैसे इसके भी दो स्टीरियो आइसोमेरिक संरचनाएँ होती हैं। देखते हैं कौन सी, ये मिटा दी थी। जैसे यहाँ पर है एच, ये आ जाएगा ओ सी एस थ्री, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और ये जो सी एच है ये जिस तरह से इसकी चक्रीय संरचना थी ठीक है, ये ग्लूकोज की चक्रीय है। ये जो रिएक्शन है ये क्या बताता है कि ग्लूकोज की चक्रीय संरचना होती है। अब तक जो हमने रिएक्शन देखे थे वो किसके बारे में बता रहे थे? वो बता रहे थे कि ग्लूकोज की कैसी स्ट्रक्चर होती है, ओपन चेन स्ट्रक्चर होती है ना। और ये जो रिएक्शन है ये क्या बता रहा है कि ग्लूकोज की कैसी स्ट्रक्चर होती है, ग्लूकोज की क्लोज्ड चेन स्ट्रक्चर भी होती है, जो कि हमने पहले लेक्चरों में, हम दूसरे या तीसरे लेक्चर था शायद, उसमें हमने देखी थी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना। तो एक, एक ये बना, इसका नाम होता है अल्फा मिथाइल ग्लूकोसाइड। ऐसे ये क्या बनेगा, बीटा। अगर तुमको चक्रीय संरचना याद हो तो ये कुछ ऐसे ही लिखा था हमने। और यहाँ पर ये जो ओ एच ग्रुप था, ओ एच ग्रुप को एक को हमने रिंग के अंदर रखा था तो अल्फा फॉर्म थी, रिंग के बाहर रखते तो बीटा फॉर्म थी। तो जो ओ एच ग्रुप रिंग के अंदर था, यानी कि जो एनोमेरिक, यहाँ पर जो रिएक्शन हुई है वो कहाँ पर हुई है, एनोमेरिक कार्बन पर। मैंने बताया था जहाँ पर ये जो ऑक्सीजन अटैक करता है, जो कार्बोनिल समूह था, जहाँ से हाइड्रोक्सिल ग्रुप बन जाता है, वो चेंज हो जाता है कभी रिंग के अंदर और एक में रिंग के बाहर, तो उससे अल्फा और बीटा फॉर्म बनती है। देखिएगा पिछला लेक्चर। तो ये जो एनोमेरिक कार्बन है, तो यहाँ पर ये जो रिएक्शन होती है, इस कार्बन का नाम क्या बताया था मैंने, इसको बोलते हैं एनोमेरिक कार्बन। तो ये जो रिएक्शन होती है ये कहाँ पर होती है, एनोमेरिक कार्बन पर होती है बच्चा, ठीक है। तो एक अल्फा फॉर्म थी जिसमें ओ एच कहाँ था, रिंग के अंदर। तो ये जो बना एस्टर ग्रुप जो बना, यहाँ पर एस्टर जो बना, ठीक है, ये कहाँ बनेगा, ये रिंग के अंदर बनता है, लेकिन मैंने इसको ऐसे बाहर दिखाया हुआ है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर इस साइड बनेगा अपोजिट साइड, यहाँ से लिख दूँ सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और नीचे क्या रह जाएगा C H two O H. ये अंदर की साइड है, इस साइड है, तो ये रिंग के अंदर की साइड होगा मिथाइल ग्रुप, इसलिए ये अल्फा फॉर्म, और ये क्या हो जाएगी बीटा मिथाइल ग्लूकोसाइड। बिल्कुल वही है चक्रीय संरचना, ग्लूकोज की चक्रीय संरचना बताई थी, वही है अल्फा फॉर्म और बीटा फॉर्म। जिसकी एक अल्फा फॉर्म थी उससे अल्फा ग्लूकोसाइड बना, और जो बीटा फॉर्म थी उससे बीटा ग्लूकोसाइड बना, ठीक है। तो आज के लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखे, देखेंगे कि ओसाजोन का फॉर्मेशन कैसे होता है। फिर हम देखेंगे कि ग्लूकोज फ्रक्टोज में भी चेंज हो सकता है, ग्लूकोज से फ्रक्टोज बन सकता है, यानी कि कुछ रिएक्शंस हैं जिनको हम कराएं तो ग्लूकोज किस में चेंज हो जाएगा, फ्रक्टोज। ऐसे फ्रक्टोज को हम ग्लूकोज में भी चेंज करा सकते हैं, तो इसको बोलते हैं इंटर कन्वर्जन, ग्लूकोज का फ्रक्टोज में, फ्रक्टोज का ग्लूकोज में। तो वो सारी रिएक्शंस हम यहाँ देखेंगे। तो अभी के लिए thank you.